हेलो, राधे राधे, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। घर के बहुत काम ऐसे होते हैं जिनको हम लोग स्मार्टली कर लेते हैं। कुछ काम अच्छे से नहीं होते। अगर इन TIPS ANDTRICKS के ज़रिए हमारे सभी काम बहुत जल्दी और कम समय में हो तो क्यों ना इन TIPS का यूज़ किया जाए। मेरी पहली टिप यहाँ पर हल्दी के पैकेट को लेकर के है। यहाँ पर जब भी आप ज़्यादा क्वांटिटी में हल्दी लेकर के आते हैं तो क्या करते हैं, उसको किसी भी कंटेनर में या किसी भी बॉक्स में भरकर अच्छे से रख देते हैं। लेकिन क्या करते हैं, जो इसका खाली पैकेट होता है उसको उठा करके फेंक देते हैं। लेकिन आप लोग एक काम करिएगा, जब भी आप खाली पैकेट फेंकिए तो उससे पहले आप एक काम ज़रूर करिए। तो यहाँ पर देखिए, मैंने कंटेनर में हल्दी भर के रख दी है अच्छे से। अच्छे से हल्दी रखने के बाद एक काम और करिएगा कि जो भी इसकी एक्सपायरी डेट होती है उसको हम लोग कैसे सेफ रखें। तो आप क्या करें, थोड़ा सा डबल टेप लेना है आपको। डबल टेप कट करके आपको इस तरह से बॉक्स में लगा लेना है। और उसके बाद जिस पैकेट में हल्दी, जिस मतलब हल्दी का पैकेट में हल्दी थी, उसी पैकेट में हम लोग जहाँ पे एक्सपायरी डेट लिखी हुई है उतना पीस हम लोग काट लेंगे। तो यहाँ पे छोटा सा चाहिए, ज़्यादा बड़ा पीस नहीं चाहिए। बस यहाँ पे थोड़ा सा हम लोगों ने काट लिया है जिसमें एक्सपायरी डेट लिखी हुई है। फिर आपको क्या करना है, जहाँ भी जिस बॉक्स में भी हम लोग ने हल्दी रखी है जिसमें डबल टेप लगाया है, आपको इसी तरह उसमें चिपका देना है। इससे क्या होगा, हम लोग अच्छे से, से हल्दी को इस्तेमाल तो करेंगे ही, लेकिन जब भी इसकी खत्म होने की बारी आएगी तो ये देख लेंगे हम लोग कि ऐसा तो नहीं है कि ये एक्सपायरी हो गया है। इस तरह से डेट लिखे होने से हमें लोगों को फायदा होगा। तो या आप क्या कर सकते हैं, या तो आप इसको इस तरह से लगा सकते हैं या आप इसको इस तरह से भी बॉक्स में लगा सकते हैं। तो इस तरह से क्या होगा, हम लोगों को बिल्कुल भी भूल भटक नहीं होगी, बहुत ही आसान तरीके से जान पाएँगे कि कब तक हम लोगों को हल्दी का यूज करना है। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है, तो ट्राई करके जरूर देखिएगा। अगली टिप मेरी यहाँ पर इस तरह के बॉक्स को लेकर के है। अक्सर इस तरह के बॉक्स हम लोग के घर में आ ही जाते हैं, तो आप लोग इसको उठा के मत फेंकिए। आपको क्या करना है, इस तरह के चारों कॉर्नर अच्छे से अंदर कर देना है। इसका यूज बहुत ही अच्छा है, बहुत ही काम का है। तो आपको क्या करना है, जब भी आपके पास इस तरह का बॉक्स हो तो उसको हम लोग अपने घर में बहुत ही अच्छे से यूज कर सकते हैं। जब भी हम लोग मार्केट से ज्यादा क्वांटिटी में वॉशिंग पाउडर, सर्फ वगैरह और हार्पिक या बहुत सी चीजें ऐसी ले आते हैं, अब इनको हम लोग ऐसे ही उठा के रखेंगे या जो सर्फ हम लोग ने थोड़ा सा निकाला है और आधा पैकेट बचा हुआ है उसको भी अगर ऐसे ही उठा के रख देंगे तो क्या होगा, ये समय पे मिलेंगे नहीं और इधर उधर पड़ी रहेंगी। तो आप क्या करिए, इस तरह का जो छोटा बॉक्स है उस बॉक्स में आप लोग बहुत ही अच्छे से जो भी सामान लेकर के आए एक ही जगह पे रख दे। इससे क्या होगा, जितने भी हम लोग की वॉशिंग की चीजें हैं सभी एक जगह पे मिल जाएँगी, बिल्कुल भी इधर उधर नहीं रहेंगी। ऐसा नहीं होगा कि कपड़े धोने का साबुन कहाँ है या वॉशिंग पाउडर कहाँ है। इस तरह से जब आप इसको इकट्ठा एक ही जगह रखेंगी तो चीजें बहुत ही आसानी से मिल जाएँगी और देखने में भी ये बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरह से इस बॉक्स का हम लोग अपने किचन में बहुत ही अच्छे से यूज कर सकते हैं। तो ट्राई करके जरूर देखिएगा।
अगली टिप मेरी यहाँ पर आलू को बॉयल करने की है। अक्सर क्या होता है, जब भी हम लोग कुकर में आलू को बॉयल करने के रखते हैं तो क्या करते हैं, ऐसे ही डायरेक्ट आलू डालते हैं और उसमें पानी डाल करके इस तरह से रख देते हैं और चढ़ा देते हैं। लेकिन आप लोग एक काम ज़रूर करिए, जब भी आप लोग आलू बॉयल करने के लिए रखिए तो एक काम ज़रूर करिए, आपको क्या रखना है, आधा नींबू काट करके ज़रूर रखना है। ये नींबू इसलिए रखना है क्योंकि जब भी हम लोग कुकर में आलू बॉयल करते हैं तो नीचे से कुकर हम लोग का बहुत ही गंदा हो जाता है, कालापन कुकर में आ जाता है जो आसानी से नहीं छूटता है। तो आप लोग जब आधा नींबू रखेंगे, उसके बाद आलू को बॉयल करने के लिए रखेंगे तो जो कुकर में दाग बन जाता है वो बिल्कुल भी नहीं होगा और बहुत ही अच्छे से हम लोग की आलू भी बॉयल आए होंगी। तो आप लोग इस टिप का ज़रूर ट्राई करिएगा, इससे हम लोग का कुकर एकदम अंदर से भी साफ़ रहेगा और आलू भी बहुत अच्छे से पक सकेंगी। अगली टिप मेरी यहाँ पे जो इस तरह के स्पैचुला होते हैं सिलिकॉन के, उनको लेकर के अच्छे से यूज़ कर लेते हैं, लेकिन इनकी सफ़ाई अच्छे से नहीं हो पाती। तो बहुत ही इजी तरीका है जिससे बहुत ही अच्छे से हम लोग इनके बैक्टीरिया और इसको क्लीन कर सकते हैं। आपको क्या करना है, ग्लास में थोड़ा सा हल्का गुनगुना पानी लेना है, ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना है, बस थोड़ा सा गुनगुना पानी लेना है। उसके बाद आप इसको इसमें दो चीज़ें ऐड करनी है। सबसे पहले आप यहाँ पे एक चम्मच जो व्हाइट विनेगर होता है, उसी को हम लोग को इसमें डालना है। आपको ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालना है, सिर्फ़ एक चम्मच डालना है। एक चम्मच डालने के बाद करीबन आधा चम्मच आपको इसमें नमक ऐड करना है। अच्छे से दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद दो स्पैचुला हम लोग ने निकाल कर रखे हैं। सिलिकॉन के उन दोनों को हम लोग को इसी पानी के अंदर डाल देना है। देखिए, आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, पानी ज़रूर गर्म रखिएगा। इससे क्या होंगे, जो भी इसमें बैक्टीरिया होंगे या थोड़ी बहुत जो भी चिकनाई होगी और जो हम लोग के स्पैचुला थोड़े बहुत भी गंदे हैं तो बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएँगे। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बैक्टीरिया रहित बिल्कुल हो जाएगा। इससे हम लोग फिर अपने खाने में यूज़ करें या बनाने में यूज़ करें, बहुत ही अच्छे से यूज़ होगा और बिल्कुल साफ़ रहेगा। अगली टिप मेरी यहाँ पर झाड़ू को लगाने की है। क्या होता है, हम लोग घर में झाड़ू वगैरह लगाते हैं तो क्या होता है, थोड़े बहुत भी बाल वगैरह होते हैं तो इन झाड़ू में चपक जाती हैं। अगर घर में डॉगी पले हुए होते हैं तो जो उनके बाल झड़ते हैं तो इस तरह से जब हम लोग अच्छे से झाड़ू लगाते हैं तो बाल इस तरह से झाड़ू में चपक जाते हैं। तो आप लोग जब भी झाड़ू लगाएँ तो आप एक काम कर लें, आगे झाड़ू में हम लोग यहाँ क्या करेंगे, एक पॉलीथीन लगा देंगे। इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छे से हम लोग क्लीनिंग कर सकेंगे। तो आपको क्या करना है, जब भी आप झाड़ू लगाएँ तो झाड़ू में बाल आप अच्छे से निकाल दीजिए पहले। उसके बाद आपको एक काम करना है, यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी बड़ी पॉलीथीन ली है। बड़ी सी पॉलीथीन आपको लेनी है और इसमें एक अच्छी सी गांठ लगा देनी है। देखिए ये फुल झाड़ू है तो आप एक काम ज़रूर करें, ज़्यादा कस के गांठ मत लगा लीजिएगा, जिससे कि झाड़ू टूट ना जाए। तो यहाँ देखिए मैंने हल्का प्रेशर दे के गांठ लगा दी है, जिससे ये होगा कि इसके बाद जब हम लोग झाड़ू लगाएँगे, अगर बाल वगैरह है तो इसमें बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे हम लोग के झाड़ू में और ना बार बार हम लोग को निकालना पड़ेगा। बहुत ही आसान तरीके से हम लोग झाड़ू लगा पाएँगे और आराम से डस्ट पैन में उठा भी पाएँगे। ऐसा होता है ना कि बाल वगैरह होते हैं तो अगर हम झाड़ू से उठा, उठाते हैं तो डस्ट पैन में अच्छे से नहीं आता है। तो आप लोग जब इस तरह से झाड़ू लगाएँगी तो बिल्कुल भी झाड़ू हम लोग की गंदी नहीं होगी और आराम से कूड़ा उठ भी आएगा। ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा।
अगली टिप मेरी यहाँ पे झाड़ू को साफ़ करने की है। जब भी आपकी झाड़ू गंदी हो जाए तो आप एक काम करिए, इसमें थोड़ा सा हार्पिक डालिए। घर की सफ़ाई तो हम लोग अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन झाड़ू को भी अच्छे से हम लोग को साफ़ ज़रूर करना चाहिए। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हार्पिक डाला है। उसके बाद यहाँ पे मैंने पहले पानी डाल दिया, थोड़ा सा हार्पिक और ऐड करने के बाद मैंने ब्रश से हल्के हल्के हाथों से रगड़ दिया है। उसके बाद क्या करना है, आपको हल्के हल्के हाथों से झाड़ू को फैला लेना है, हल्का हल्का ब्रश मारना है। उसके बाद आप इसमें पानी डालेंगी तो झाड़ू हम लोगों की जो गंदी हो जाती है वो बिल्कुल गंदी नहीं होगी, बहुत ही अच्छे से साफ हो जाएगी। देखिए यही झाड़ू से हम लोग अपने घर की सफ़ाई भी अच्छे से करते हैं। सफ़ाई करते करते ये झाड़ू भी काफी गंदी हो जाती है, इसमें डस्ट भी बहुत आ जाता है। तो आप लोग इस तरह से झाड़ू को साफ कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे से इसको धुल भी सकते हैं। अगर आपके पास प्लास्टिक की झाड़ू हो तो आप तब भी इसको इस तरह से धुल सकते हैं। तो ये देखिए बहुत जल्दी ये धुल भी जाती है, ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है। अगर आप नई झाड़ू लेकर के आए तब भी आप ये काम जरूर कर लीजिए। झाड़ू धुलने के बाद आप कोई भी मग या इस तरह का कोई भी नीचे डब्बा वगैरह रख के इस तरह से झाड़ू रखेंगी तो जो झाड़ू हम लोग की है वो फटाफट मतलब सूख भी जाएगी, जितना पानी है इसका निकल जाएगा। तो आप करीबन सिर्फ़ आधे घंटे के लिए रखेंगी, झाड़ू हम लोग की फटाफट सूख जाएगी। तो चलिए यहाँ पे दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए हल्की हल्की सी झाड़ू गीली सिर्फ़ मैंने इसको आधे घंटे के लिए बिना धूप में ऐसे ही रखा था। ये झाड़ू फटाफट सूख गई है और बहुत अच्छे से साफ़ भी हो गई है। इस तरह से घर की सफ़ाई तो हम लोग करते हैं और इस तरह झाड़ू की भी सफ़ाई करना बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग इस टिप को ट्राई करिएगा, ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है और बहुत ही यूनिक। ट्राई करेंगे तभी तो आप जान पाएँगे कि झाड़ू कितने अच्छे से हार्पिक की वजह से बहुत ही अच्छे से साफ़ भी हो जाती है। तो यहीं पे मैं अपनी वीडियो का एंड भी करूँगी। आपको मेरी कोई भी टिप पसंद आ रही है तो प्लीज़ फ्रेंड्स और रिलेटिव में ज़रूर शेयर करिएगा। आप और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा मेरी कौन सी टिप सबसे ज़्यादा पसंद आई। आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Okay, bye.